GLP, GLP की फुल फॉर्म होती है Good Laboratory Practices. दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Good Laboratory Practices के बारे में। तो देखो GLP है क्या, डेफिनेशन के according it is a set of rules operating procedure to ensure quality. ये सेट ऑफ रूल्स है, ये कुछ ऐसे रूल्स हैं या फिर ऑपरेटिंग प्रोसीजर हैं जो बनाए गए हैं किस लिए, जिससे कि क्वालिटी को इंश्योर किया जा सके और एक्यूरेट रिजल्ट दिए जा सके किसके अंदर, लैब प्रैक्टिसेस के अंदर। जो लैब के अंदर टेस्टिंग वगैरह होती है उनमें एक्यूरेट रिजल्ट आ सके, इसलिए Good Laboratory Practices का ध्यान रखा जाता है। अब आगे बात करते हैं fundamentals of GLP. Fundamentals of GLP में क्या क्या आता है, तो देखो फंडामेंटल ऑफ GLP में आते हैं, सबसे पहले आता है ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट। सबसे पहले जो कंपनी है, इंडस्ट्री है, वो उसकी जो ऑर्गेनाइजेशन और मैनेजमेंट है उसको ध्यान रखना पड़ता है GLP का, ठीक है। अगर वो ही ध्यान नहीं रखेगी GLP में तो सीधी बात है Good Laboratory Practices जो भी हैं वो होंगी कैसे, ठीक है। दूसरे है पर्सनल, पर्सनल्स को भी ध्यान रखना। पर्सनल कौन होते हैं, पर्सनल वो आदमी होते हैं जो कि काम करते हैं लैब्स के अंदर, ठीक है। लैब्स के अंदर जो काम करने में जो इंसान यू इंसान मतलब जो काम करेंगे उनको बोलते हैं पर्सनल, ठीक है। थर्ड है availability of facility, facilities available होनी चाहिए, जब तो वही Good Laboratory Practices कर सकता है कोई। अब अगर फैसिलिटीज़ ही नहीं है तो फिर किस तरीके से Good Laboratory Practices होंगी, ठीक। इसके अलावा फोर्थ है इक्विपमेंट। इक्विपमेंट जो हो, इक्विपमेंट अच्छे होने चाहिए, अच्छे क्वालिटी के होने चाहिए, वैलिडेटेड होने चाहिए, जब ही जाके कोई रिजल्ट्स हैं वो अच्छे से आ पाएंगे किसी भी टेस्ट के। इसके बाद आगे है principles of GLP. तो देखो प्रिंसिपल ऑफ GLP के अंदर क्या आता है, principles of GLP के अंदर आते हैं सबसे पहले फैसिलिटी प्रोवाइडेड बाय ऑर्गेनाइजेशन, जो ऑर्गेनाइजेशन वो फैसिलिटी प्रोवाइड करे। दूसरी एफिशिएंट ट्रेनिंग ऑफ पर्सनल, जो पर्सनल है, जो इंसान काम करेंगे, टेस्टिंग वगैरह करेंगे, उनकी एफिशिएंटली ट्रेनिंग हो, क्योंकि अगर ट्रेनिंग होएगी नहीं पर्सनस की तो उन्हें पता कैसे चलेगा भाई किस तरीके से एक्यूरेटली टेस्ट करे जाते हैं, ठीक। तीसरा है वैलिडेटेड इक्विपमेंट एंड रिएजेंट, जो इक्विपमेंट है वो कैसे हो, वैलिडेटेड हो, वैलिडेटेड यानी कि अच्छे क्वालिटी के हों और हर बार वो सेम रिजल्ट को प्रोड्यूस करें, ठीक। फोर्थ है एसओपी। एसओपी यानी कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होने चाहिए, हर एक इक्विपमेंट का एसओपी होना चाहिए, ठीक है, प्रोसेस जो हो वो वैलिडेटेड होना चाहिए। फिफ्थ है करेक्टनेस ऑफ रिजल्ट, जो रिजल्ट आए वो कैसा होना चाहिए, करेक्ट होना चाहिए और रिप्रोड्यूसेबल होना चाहिए, ठीक है, कि अगर दोबारा करके देखा जाए तो उसमें वही रिजल्ट आए उसी सैंपल के साथ, तभी क्या है Good Laboratory Practices फॉलो होंगी, ठीक है। और इसके बाद सिक्स्थ है रिकॉर्डेड एंड डॉक्यूमेंटेड रिजल्ट, जो भी रिजल्ट आए वो कैसा होना चाहिए, रिकॉर्डेड फॉर्म में होना चाहिए, डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में होना चाहिए, कि अगर हम कहीं और उस रिजल्ट को भेजना चाहें तो कोई इंसान उसको पढ़ के समझ सके कि हाँ भाई जो हमने टेस्ट किए थे उसके क्या रिजल्ट्स आए थे। तो ये थे उसके, ये हैं प्रिंसिपल्स GLP के। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।